बेट अरपन क्या करें जब कि तनमन धन तुम्हारे और पूजन क्या करें और देखें ये अध्भूत द्रिश्य है जब प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी श्रमे वो जैते हैं कि हमारी परंपरा का उद्गोश करते हैं सत्य में वो जैते हैं अगर भारती ये परंपरा का मह इसकोल मुझे याद आता है वो दिरश्ट जहां पर आप भी मौझूद थे कुम्भ के अवसर पर 2019 में जब उन्होंने पाउं पकारे थे उन श्रमजीवियों के जिन्होंने कुम्ब में अपनी महतपूर्ण भूमी का अदा की थी उन सफाई कर्मियों के पाउं पकारे थे उसके बाद नए संसत भवन के निर्माड के बाद जब वो श्रमजीवियों से मिले वो भी तस्वीरें स्पश्ट रूप से अभी ताजा तरीन हैं आपको याद होगा जब काशी कॉरिडोर का निर्माड हुआ था तो किस तरह से उन्होंने अपनी कुर्सी हटा करके जितने श्रम जीवी थी उनके उपर पुश्वर्षा के साथ में उन्होंने अपने तस्वीरें की चाहे थे और कुछ इसी तरह की एक बार फिर से दिर्शय और बानगी हमें स्पश्ट तौर पर प्रगेति मैदान के इस परिसर से सीधे तौर पर स्पश्ट नजार आ रही हैं जहांपर एक बार फिर से उन श्रम जीवियों को सम्मान के तौर पर वो उनसे उनका हाल चाल जानते हैं उनके अनुभव को साजा करते हुए नजार आते हैं और एक कनेक्ट दिखाई देता है समाज के सबसे निशले व्यक्ति तक पहुँचने का जो कनेक्ट है प्रदान मंत्री का वो सबस्ट तौर पर बार-बार ऐसी घटनाव से हमें सबस्ट तौर पर देखने को मिल जाता है ये श्रम का सम्मान है ये श्रम जीवियों का सम्मान है ये श्रम और निश्ठा का सम्मान है ये कर्मयोगी द्वारा श्रमयोगीयों को किया जा रहा अभिवादन है यह समूचे राष्ट का कृतग्यता ग्यापन है जो हमारे अट्टालीकाओं को हमारे प्रासादों को हमारे भविश्य के सपनों को हमारे बड़े-बड़े डैम को हमारे ITPO कॉम्पलेक्स को हमारे इंटरिशनल कंवेंशन सेंट तोर से आजे कहा गया है कि उद्यमेन ही सिध्धनती कार्यारी नमनोरत है नहीं सुप्तस से सिंहस्य प्रविशनती मुखे मृगाह ये पौरुष है ये श्रम है ये साधना ही है जो की व्यक्ति को सफलता प्रदान कराती है क्योंकि सोय हुए व्यक्ति के मुख में स्वयं पहुचता है कि सोय हुवे सिंह के मुख में मृग नहीं पहुचता है ऐसी अनेक सुक्तियां हमारे सुभासितान में कही गई है अनेक सुक्तियां ऐसी कही गई है जो हमें प्राण प्रण से हमेशा परिश्रम करने की प्रेड़ा देती है और यह श्रम और यह परिश्रम है स प्रविशन सेंटर होना चाहिए और कैसे उसको भारत की संस्कृती और परंपरा के साथ जोडते हुए इस भवन का निर्मार किया गया होगा इन्हीं श्रम जीए ने उसे मूर्त रूप देने का काम किया चाहे वो शंक की आकरिती में मुख्य भवन के निर्मार की बात हो इसक महाभूत की अवधारणा को दिखाता हुआ जो पूरा का पूरा जो कॉम्पलेक्स है वो हमारी प्रकृति के प्रती प्रेम और हमारे प्रकृति के प्रती समर्पन को दिखाता है भारत की कलाकृतियां हो या फिर ट्राइबल आर्ट्स की जलकियां एक भारत और स्रेस्ट भ वो भी छवियों के रूप में अपने आपको आपके साथ जोड़ते हुए नजर आएंगी, आपको आकरशित करते हुए नजर आएंगी और यकीन मानिए कि ये अंतरास्ट्री स्तर पर भारत को उसकी संस्कृति के पहचान के रूप में ही देखा जाता है। या फिर जो राष्टा धक्ष उनको ये स्पश्ट तोर पर दिखाई देगा कि भारत वो कहता भी है। जो कहता है वैश्वस्तर पर उसको करके दिखाता है और जब वो ऐसे भवनों को भी राष्ट को समर्पित करता है।